आज Sudha के लिए एक बहुत खास दिन है। उसके स्कूल में एक प्रतियोगिता है। Sudha उसमें कैसे भाग लेती है और क्या क्या करती है, आइए सुनते हैं आज के एपिसोड में।
Spoken Tutorial IIT Bombay प्रस्तुत करता है रेडियो ड्रामा सीरीज दैनिक जीवन में विज्ञान, आपके अपने सामुदायिक रेडियो कनेक्ट FM 107.8 पर। जी हाँ, रेडियो कनेक्ट जो जनता से जुड़े डायरेक्ट, वही है सामुदायिक रेडियो कनेक्ट।
गुड मॉर्निंग बच्चों। इस सप्ताह हम स्कूल में विश्व पोषण सप्ताह यानी कि वर्ल्ड न्यूट्रिशन वीक मनाने जा रहे हैं। इस सप्ताह को मनाने के लिए प्रत्येक कक्षा को भोजन के किसी न किसी पहलू के बारे में जानकारी देने के लिए नामांकित करूंगा। कल छठी कक्षा के छात्र स्कूल में संतुलित आहार के बारे में जानकारी देंगे। सभी किसी ऐसी गतिविधि के बारे में सोचें जो सभी छात्रों को संतुलित आहार के बारे में स्पष्ट रूप से समझने में मदद करे।
ठीक है प्रिंसिपल।
ऑल the best बच्चों।
ये क्या है? हमारे प्रिंसिपल इस तरह के आइडिया क्यों लेकर आते हैं?
हमें संतुलित आहार के बारे में सभी को जानकारी देनी चाहिए, तो क्यों ना हम सब एक पोस्टर बनाएं और नोटिस बोर्ड पर चिपका दें।
क्या तुमने हमारे प्रिंसिपल को ये कहते नहीं सुना कि संतुलित आहार पर हमारा मैसेज ऐसा होना चाहिए जो सबको आसानी में समझ आए? नोटिस बोर्ड कौन पढ़ता है? कोई भी हमारी मेहनत पर ध्यान नहीं देंगे।
तेज और स्पष्ट, फिर तो मैं ढोल बजाऊंगा ताकि सभी का ध्यान आकर्षित हो।
क्या कह रहे हो तुम संतोष?
दरअसल मुझे समझ नहीं आ रहा कि हमको क्या करना चाहिए, इसलिए मेरे मुंह से ऐसा निकला कि मैं ढोल बजाऊंगा।
अरे नहीं संतोष, मेरे हिसाब से तो ये बहुत अच्छा विचार है। एक काम करते हैं, मैं एक गाना लिखूंगी, तुम इसके लिए संगीत तैयार करना और ढोल बजाना, और हम सब मिलकर संतुलित आहार के महत्व पर गाना गाएंगे।
सुपर Sudha, बहुत बढ़िया, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ।
क्या स्कूल में यह कैसी आवाज़ है?
मम्मी कैसी आवाज है?
हाँ, कैसी आवाज़ आ रही है स्कूल में? नमस्कार, हम छठी कक्षा से हैं और हम आपको आज संतुलित आहार के बारे में बताने जा रहे हैं। क्या आप सब तैयार हैं?
हाँ, हम तैयार हैं।
तो चलिए। चलो मिलकर बदले भोजन की आदतें, जीवन सजाए संतुलित आहार से। संतुलित आहार है जीवन का वरदान, बनाए हम अपने जीवन को महान। हा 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 हा। फलों की खुशबू और सब्जियों का रंग, संतुलित आहार में है विशेष रंग।
चलो मिलकर बदले भोजन की आदतें, जीवन सजाए संतुलित आहार से। संतुलित आहार है जीवन का वरदान, बनाए हम अपने जीवन को महान।
हा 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 हा।
पौष्टिक खाना, वो क्या हुआ?
चलो मुझे कोई पोषक तत्व बताओ और मैं तुम्हें उसके बारे में और बताऊंगी।
कार्बोहाइड्रेट्स।
ये हमें दिन भर चलते रहने के लिए ऊर्जा देता है। क्या तुमको पता है कि हमें ये पोषक तत्व कहाँ से मिलता है? हमें कार्बोहाइड्रेट्स अनाज, बाजरा, मक्का, आलू से मिलता है।
अच्छा, अब प्रोटीन्स?
मांसपेशियों के निर्माण और घिसे हुए मांसपेशियों की मरम्मत के लिए प्रोटीन की ज़रूरत होती है। यदि हम नियमित रूप से दाल, अंडे, सोयाबीन, चिकन और नट्स खाते हैं तो हमें हमारे शरीर के लिए पर्याप्त प्रोटीन मिलता है।
विटामिन और मिनरल?
अच्छा, शरीर और रोज़मर्रा के कार्य को करने के लिए विटामिन और मिनरल की आवश्यकता होती है। ये हमारे आँखों, हड्डियों, दांतों और मसूड़ों को स्वस्थ रखते हैं। यदि हम अधिक मात्रा में दूध, फल, मछली और हरी सब्जियां खाते हैं तो ये विटामिन और मिनरल हमारे शरीर में मिलते हैं।
फैट?
हमें ऊर्जा देते हैं, जैसे घी, मांस, अंडे की जर्दी, मक्खन, ये सब फैट से भरपूर है। इसीलिए हमें इसे थोड़ी मात्रा में खाना चाहिए। समझे संतोष?
ठीक है, पोषक तत्व ठीक है, लेकिन अगर भोजन से सभी पोषक तत्व निकाल लेते हैं तो क्या होता है?
अगर ऐसा होता है तभी हमको फाइबर और पानी की आवश्यकता पड़ती है। यह हमें सभी अपाच्य भोजन को बाहर निकालने में मदद करता है। यदि हम फल, केले, सब्जियां खाएं और ढेर सारा पानी पिए तो हमें कब्ज की शिकायत नहीं होगी। हाँ, एक और खास बात, हमें अपने खाने में मूंग, अंकुरित सलाद, उबले अंडे, चना और पनीर जैसे खाने को जरूर शामिल करना चाहिए।
सही कहा Sudha.
क्या आप सब भी समझ गए हैं?
हाँ, बिल्कुल।
चलिए फिर आए और हम लोग मिलकर गाते हैं।
चलो मिलकर बदले भोजन की आदतें, जीवन सजाए संतुलित आहार से। संतुलित आहार है जीवन का वरदान, बनाए हम अपने जीवन को महान।
फल, सब्जी, अनाज से भरपूर भोजन, संतुलित आहार है हमारी पहचान। हा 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 हा।
दैनिक जीवन में विज्ञान, यह Spoken-Tutorial IIT Bombay द्वारा सामुदायिक रेडियो कनेक्ट FM 107.8 पर प्रस्तुत किया गया। जनता से जुड़े डायरेक्ट, यही है सामुदायिक रेडियो कनेक्ट। तो सुनना न भूलें।
आप अपने पड़ोस में स्वस्थ भोजन को बढ़ावा देने के लिए एक कविता या गाना क्यों नहीं लिखते? तो जल्दी से कलम उठाएं और लिखें इस विषय पर एक कविता। और हमें अपनी कविता आप रिकॉर्ड करके हमारे व्हाट्सएप नंबर 9813164542 पर भेज दें। आपकी कविता हम रेडियो पर सुनाएंगे। धन्यवाद।